हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे pensioners के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जून का महीना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर अभी तक दोस्तों आपने जो नवंबर से आपको जो छूट मिली थी, और ये बात कर रहा हूँ मैं लाइफ सर्टिफिकेट की, अगर अभी तक आपने लाइफ सर्टिफिकेट नहीं जमा किया दोस्तों तो ज़रूर कर लें जून की पेंशन से पहले पहले। अगर आप इसमें लेट करते हैं दोस्तों तो अब आपकी पेंशन बंद हो सकती है। Sparsh की तरफ से क्लियर इंडिकेशन है कि आप जो आपका लाइफ सर्टिफिकेट है, अगर आपने मैनुअल जमा करना है आप जाके मैनुअली कर सकते हैं। अगर आप डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जमा कराना चाहते हैं दोस्तों, उसके लिए भी आपको Sparsh की तरफ से बहुत सारे ऐसे ऐप्स हैं जिसके थ्रू आप करवा सकते हैं। तो अब आने वाले टाइम में अगर कुछ रह जाता है तो वो होल सोल जो पेंशनर है ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। अभी आप अगर एंड्रॉयड फ़ोन भी है तो आप सिंपल दोस्तों जी, अगर आप जीवन प्रमाण ऐप सर्च करते हैं उसके बाद से उसका पूरा का पूरा डिटेल्स आ जाता है। अगर आपको नहीं पता दोस्तों किसी अन्य से जो है अपने मोबाइल पे आप डाउनलोड करवा सकते हैं, उसको इंस्टॉल कर लें। मेक श्योर करें कि वो पूरा सिक्योर हो, आप ही के मोबाइल पे हो। उसके बाद से दोस्तों आप जो है अपना डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट ज़रूर जमा कराएँ। दोस्तों डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट अगर आप पहली बार जमा कराने हैं तो जो भी उसके अंदर फॉर्म्स के ऑप्शंस हैं उसको ध्यान से भरें, क्योंकि उसमें एक भी गलती की वजह से आपके पेंशन में दिक्कत आ सकती है। ऐसा बहुत सारे pensioners के केस में हुआ है जहाँ पे उन्होंने डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट तो प्रॉपरली भर दिया था, लेकिन जैसे ही उन्होंने लाइफ सर्टिफिकेट जमा किया पेंशन आनी शुरू हो गई, लेकिन उनका डीए बंद हो गया। और उसके बाद से दोस्तों उनको दो तीन महीने बाद पता चला कि उनकी पेंशन कम आने का कारण ये था कि उनका जो है डीए वाला कंपोनेंट नहीं आ रहा था। उसके बाद से फिर से दोस्तों बहुत सारे लेटर्स गए, उसके बाद से पता चला कि जो ये डीए इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि इसमें भी पेंशनर की ही गलती है। जब पेंशनर अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा करा रहे थे तो उसमें एक ऑप्शन होता है री एम्प्लॉयमेंट का, और वहाँ पे गलती से वो री एम्प्लॉयमेंट वाला ऑप्शन चेक हो गया था और उसकी वजह से दोस्तों जो उनको डीए मिलना था वो रुक गया था, बाकी सब कुछ चल रहा था। तो दोस्तों एक तो टाइम पे आपको अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा कराना है, और दूसरा दोस्तों सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब आप लाइफ सर्टिफिकेट जमा कराना है, अगर आप नहीं श्योर हैं तो अपनी फैमिली में भी किसी की हेल्प लें, क्योंकि ये थोड़ा सा किसी और को अपनी इन्फॉर्मेशन देना गलत है। तो आप सिक्योरिटी से या किसी Sparsh सर्विस सेंटर से या बैंक में जाके जो भी ऑथेंटिक प्लेसेस है वहीं से आप करवाएँ। अदरवाइज़ दोस्तों आज की डेट में घर बैठे आराम से हो जाता है। तो पहला ऑप्शन तो वही है कि ईजीली आप जैसे बाकी सब ऐप यूज़ करते हैं वैसे के थ्रू ही कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं जो नए जो pensioners जो कि Sparsh में माइग्रेट हुए हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि अपना डेटा वैलिडेट ज़रूर कर लें। अगर आप डेटा वैलिडेट नहीं करते तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि अफेक्ट हो रही हैं। और यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं इवन एडिशनल पेंशन जो है, वो आपके डेटा पे डिपेंडेंट है। आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, जो भी डेटा है, एक बार आप लॉगिन करके अपना डेटा वैलिडेट करवा लें, क्योंकि अब मोर और लेस जो Sparsh का जो सिस्टम है धीरे धीरे करके स्टेबल हो रहा है। तो आने वाले टाइम में दोस्तों अब कोई भी ऐसा इशू आता है तो वो होल सोल pensioners की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। इसके अलावा दोस्तों अभी pensioners के लिए एक और इम्पोर्टेंट अपडेट है कि इस बार जो पेंशन है, जो Sparsh के माध्यम से पेंशन आती है, वो इस बार जल्दी आएगी, क्योंकि इस बार जो लास्ट डेट है वो वीकेंड आ रहा है और वीकेंड पे नॉर्मली जो है सैलरी प्रोसेस नहीं की जाती और प्लस नेक्स्ट मंथ में वैसे भी प्रोसेस नहीं की जाती। तो कहीं ना कहीं जो Sparsh का जो मेन मोटिव है वो ये है कि आपकी जो सैलरी प्रोसेसिंग है वो इसी मंथ हो जाए। तो कहीं ना कहीं दोस्तों 28 जून को जो आपकी पेंशन आपके खाते में क्रेडिट हो जाएगी। लेकिन दोस्तों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है जून के बाद की बात, कि ऐसा ना हो कि आपके इस महीने की हो जाए लेकिन उसके बाद से आपको जो है आपकी पेंशन में दिक्कत है। तो दोस्तों बहुत ज़रूरी है कि आप अपना जो है जून की पेंशन से पहले जो अपना ये काम ज़रूर करवा लें। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, जहाँ पे <clears throat> one rank one pension three के जो शुरुआत है वो भी जुलाई से कहा गया था, लेकिन अभी तक इसके ऊपर कोई भी सरकार की तरफ से टेबल जारी नहीं हुआ है। तो बहुत ज़रूरी है दोस्तों कि अभी जितने भी लेटर लिखे जा रहे हैं सरकार को O R O P three implement कराने के लिए, वो जो है सक्सेसफुल रहे और सरकार की तरफ से उसके ऊपर जवाब आए, क्योंकि ऑलरेडी जो है O R O P three की जो है संभावित अप्रॉक्सीमेट टेबल आ चुकी है, उसको आप देख के आपको क्लियर हो जाए कि आपको कितना आपके पेंशन में बढ़ोतरी होने वाली है। तो दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.